जय श्री महाकाल, जय माता रानी की। आप सभी का माता रानी कल्याण करे और आप सभी को सुखी रखे। आज के इस वीडियो में आपको बताएंगे veer sadhna के बारे में। बहुत से लोगों का कहना है कि वीर की साधना बताए, veer sadhna कैसे की जाती है, तो उसकी विधि के बारे में आपको पूरी बताएंगे। आप बने रहिएगा इस वीडियो में हमारे साथ में, आपको पूर्ण जानकारी देंगे। फिर आप साधना कोई भी कीजिएगा, किसी भी वीर की साधना कीजिएगा, वो आपको ज़रूर सफलता मिलेगी उसमें। क्योंकि कोई भी साधना करते हैं तो उसमें कुछ नियमों को अपनाना पड़ता है, उनकी कुछ सामग्री होती है वो अपनानी पड़ती है। इसके साथ में उनके जो उनको बुलाने का मंत्र वगैरह हैं वो भी आपको सब कुछ उसमें काम में लेने पड़ते हैं, तब जाके उसकी साधना होती है, चाहे शक्ति कोई सी भी हो। तो आप ये वीडियो पूरा देखिएगा, इसमें आपको veer sadhna कैसे करते हैं उसके बारे में पूरी जानकारी देंगे। अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करें और घंटी के बेल आइकन को दबा दीजिएगा, ताकि हम कोई भी साधना के बारे में, कोई विधि के बारे में, कोई भी और आइडियाज़ बताते हैं तो आपको वो जानकारी तुरंत मिल सके। बात करते हैं veer sadhna पर। आप कोई भी veer sadhna करते हैं तो उसको कैसे करते हैं? सबसे पहले तो उन वीर की साधना करने के लिए आपको कुछ सामग्री की आवश्यकता अनिवार्य रूप से होती है और उनमें भी सबसे महत्वपूर्ण चीज़ होती है वो होती है शराब। वीरों के लिए शराब बहुत ही महत्वपूर्ण है। उनके बिना उनकी सिद्धि होना, उनको बुलाना, और जैसे शराब के बिना उनको बुला के ऐसे भेज दिया तो जैसे सांप के बिल में हाथ डालने जैसी एक हो जाती है, सिस्टम हो जाता है, समझ लेना आप। तो जब भी आप वीरों की साधना करें तो दूसरी सामग्री हो या ना हो, लेकिन शराब होना अति आवश्यक है। अब आपको ऐसी जगह पे जाना है जो प्राचीन काल से वीरों की साधना करते हैं, वीरों के चबूतरे वगैरह बने हुए होते हैं, आपको कहीं भी जंगलों में मिल जाते हैं, गांव के आसपास में कहीं भी मिल जाते हैं। तो ऐसी जगह पे उस चबूतरे पे तलाश करनी है, या अगर चबूतरे पे तलाश नहीं करते हैं तो गांव के आसपास कोई तालाब होता है ना, तालाब जहाँ पे पशु पक्षी वगैरह पानी पीते हैं, जहाँ पे सुनसान जगह होनी चाहिए, तालाब बांध जो भी कोई भी है, या फिर कोई नदी है तो वहाँ पे पानी वगैरह रहता है। अगर वहाँ पे पानी वगैरह, जैसे मान लीजिए कोई बड़ा पीने का पानी वगैरह जहाँ पे पशु वगैरह आते हैं, तो ऐसी जगह आपको तलाश करनी है। अगर वो जगह मिलती है तो बहुत ही बेहतर रहेगा। अगर ऐसी जगह नहीं है तो फिर आप कोई ऐसा चबूतरा ध्यान में कीजिएगा जहाँ पे वीरों का चबूतरा हो, कोई सा भी वीर हो उस जगह चबूतरा हो, तो उसको ध्यान में करना है। वहाँ पे इस जगह को आपको जब भी ध्यान में करते, ये साधना आपको संध्याकालीन के बाद में आपको रात्रि में करनी है।
और सामग्री का आपको बता दिया, दूसरी सामग्री चाहे है या नहीं है, लेकिन शराब होना अति आवश्यक है। और शराब होना चाहिए आपके पास में दो तीन बोतल अलग अलग, उसमें अलग अलग शराब की क्वालिटी होनी चाहिए। दो तीन बोतलों की शराब के वजह से वीर है वो जल्दी एक तो आ जाते हैं, उनके आगमन हो जाती है। और जो भी एक वीरों की ये विशेषता होती है कि आप शायद उनको बताते नहीं हो कि आप अकेले जा रहे हो, आप शायद वीरों की साधना नहीं कर रहे हैं, लेकिन अगर आपके पास में शराब है और आप ऐसे किसी सुनसान रास्ते से गुजर रहे हैं या किसी भी रास्ते से गुजर रहे हैं और बीच में कोई वीरों का स्थान वगैरह है, तो मान लीजिए उस रात्रिकालीन का समय है तो आपके साथ में वो घटना ज़रूर घटित होगी। तो ये इनका आने का विशेष है कि ये शराब के पीछे ये वीर है कुछ भी करते हैं, इनको बस सबसे प्यारी शराब लगती है और शराब के नशे में ये धुन में, उन्हीं धुन में ये कुछ भी काम भी करते हैं और साधक पर बहुत ही ज़्यादा मोहित हो जाते हैं। जितनी क्वालिटी की उनको शराब दी जाती है ना, उतने ज़्यादा ये मोहित होते हैं और उस साधक के वश में रहते हैं और जो भी साधक कहता है उसके सब काम कर देता है। तो इन वीरों को सिद्ध करने के लिए सबसे पहले शराब, इसके साथ में अगर आप मांस है या बकरे का खून वगैरह होता है ना, बकरे का मांस सवा किलो डेढ़ किलो आप कम से कम लेके जाएं। और ये वीर जब भी आएंगे तब आपको प्रत्यक्षीकरण भी इनका होता है। इनके जब ये साधक पर मोहित होते हैं ना, तो पूर्ण रूप से इनका प्रत्यक्षीकरण होता है। और ये प्रत्यक्षीकरण के तौर पर भी आपसे बात भी करते हैं और आपको कहीं भी घुमाना है तो उनके घोड़े पर बैठा कर भी घुमाते भी हैं। आपने प्राचीन काल से कहीं ना कहीं वीरों के बारे में ज़रूर सुना होगा, लेकिन ये स्पष्ट और सही बात है, क्योंकि वीर होते हैं वो एक जो कोई आ, ऐसे कोई कबीलों के ठाकुर वगैरह होते हैं ना, या कोई बड़े घराने के वगैरह कुछ होते हैं, ठाकुर वगैरह होते हैं, या कोई किसी भी कास्ट का है, तो प्राचीन काल में क्या होते थे कि छोटे-छोटे कबीले होते थे। तो ये छोटे-छोटे कबीले होते थे, किस कबीले में दस घर है, किसी में पचास घर है, किसी में डेढ़ सौ घर है। ऐसे कबीलों के जो छोटे-छोटे राजघराने होते थे, उनमें कुछ उनके मान योद्धा वगैरह होते थे, तो उनकी मूर्ति हो जाती थी, तो वो उनकी महानता की वजह से वो पूजे जाते थे। फिर जब वो पूजे जाते थे तो उनकी आत्माएं जब भी पूजे जाते थे तो उनकी आत्माएं होती थी वो एक पूजनीय रूप में हो जाती थी, जिनको वीर कहते थे ज़्यादातर लोग। तो ऐसी ये आत्माएं होती है वीरों की। इनका कोई फिक्स नहीं होता है वीरों का कि ये इसी के ये इतने ही वीर है। जैसे मान लीजिए कहते हैं ना कि बावन वीर, तो बावन वीर वो एक अलग सिस्टम माना जाता है, लेकिन वीरों की कोई फिक्स नहीं है कि वीर बावन ही है, कोई कमी नहीं है उनकी। जहाँ पे पत्थर मारो वहाँ से कुछ न कुछ शक्ति निकल जाती है।
ठीक है ना? कोई ना कोई शक्ति हर कदम पर बैठी रहती है इस दुनिया में, इस बात को समझना है। तो वीरों की साधना के लिए आपको मांस और मदिरा, ये दो चीज़ आपको लेके जाना है। तीसरी कोई भी चाहे मिष्ठान लेके जाओ या ना लेके जाओ तो कोई बात, अगर मीठी चीज़ लेके जाना चाहते हैं तो आपको खीर पूरी, खीर पूरी वगैरह होती है ना, मालपुए वगैरह, मालपुए ले जा सकते हैं अगर मीठी चीज़ में लेके जाओ तो। ये साधना जब भी आप वहाँ पे करते हैं, उनका दीपक वगैरह किसी भी तेल या घी से जला दीजिएगा, और जो भी तेल या घी से दीपक जलाते हैं उसमें थोड़ा बहुत शराब डाल दीजिएगा। शराब की उसमें से खुशबू आनी चाहिए बस। जो भी आप दीपक जला रहे हैं ना उसमें शराब डाल दीजिए थोड़ा बहुत, और उसमें से इतना मतलब ऐसा शराब भी आप रखिए कि उसकी खुशबू दूर दूर तक जाए। तो उसमें थोड़े दीपक में डालेंगे, जैसे वो दीपक जलेगा उसके साथ में उसकी लौ के साथ में उसकी खुशबू का प्रसार होता रहेगा आसपास में। तो उनसे वो शक्ति होती है, आकर्षित होती है। अब आपके पास में जो भी कोई मंत्र है, किसी भी वीर का जिसका भी मंत्र है या उसका नाम है केवल, तो उस नाम से ही आपको उसको पुकारना है। चाहे नरसिंह वीर है, रक्तिया वीर है, कोई सा भी वीर है, उसका नाम से आपको वो पुकारना है, या कोई मंत्र है तो मंत्र से पुकारना है, मंत्र नहीं है तो नाम से पुकारिएगा। जब आप इनको उन नाम से बुलाएंगे तो आप आधे घंटे डेढ़ घंटे तक बैठेंगे, उससे पहले पहले वो आ जाएंगे, क्योंकि उनको शराब सबसे प्यारी है और आप शराब दे रहे हैं और अकेले हैं तो वो बहुत ही जल्दी और प्रत्यक्ष रूप में हो सकता है किसी इंसानी रूप में आके आपसे वो ये सब पार्टी वार्टी कर ले। जब पार्टी पूरी होगी तो आपको पता चलेगा कि यार ये कौन थे। आपको स्वयं को भी पता नहीं चलेगा, आप स्वयं भी स्वयं को भी आपको कुछ पिलाएगा या वो वही शराब पिलाएगा जिससे आप नशे में रहेंगे, तो आपको स्वयं को भी पता नहीं चलेगा कि कौन आया था कौन गया था। आपको दूसरे दिन ही पता चलेगा कि हाँ हकीकत में वो कोई वीर था, कोई शक्ति थी। इन शक्तियों का प्रभाव बहुत ज़्यादा होता है। इन शक्तियों को जब भी आप साधना करते हैं तो उनको खाली हाथ वापस कभी भी मत जाने देना। जब भी आप इनकी साधना करते हैं तो उनको कुछ मिले या ना मिले, उनको प्रेम से शराब ज़रूर दे देना, तो वो दोबारा बुलाएंगे तो आपके लिए ज़रूर आएंगे। इस बात को भी आपको समझना है। अगर ऐसा करते हैं तो कोई भी वीर है वो आपके वश में रहेगा और आप उनको जितना खिलाएंगे, अच्छी वाली शराब देंगे, वो उतना आपके साथ में काम करेगा। और आपकी जो भी कोई इच्छा है, किसी का भी कोई दुख है उसको हटाना है, किसी का वो तंत्र क्रिया हटाना या किसी चीज़ में मार्गदर्शन की ज़रूरत है, अगर आपको मार्गदर्शन की उसमें ज़रूरत होती है तो ये वीर होते हैं, वो मार्गदर्शन करते हैं, चाहे तंत्र क्षेत्र में है, किसी दुश्मन को पछाड़ना है, किसी के साथ में कुछ करना है, या अपनी फैमिली के बारे में कोई जानकारी लेनी है, किसको कैसे करना है, क्या करना है, या कहीं दूसरी जगह से कोई जानकारी लानी है, ये सब करते हैं काम। जैसे ही जिन कैसे काम करता है वैसे करते हैं। दूसरी बात, किसी को भी अगर एक रात में उटक पटक करवाना है ना, किसी को भी गिराना है, किसी को इधर से उधर फेंकवाना है, ये सब वीर कर देते हैं। उनकी शक्ति होती है, उन शक्ति के अनुसार ये पूर्ण रूप से कार्य करते हैं। ये बहुत अच्छी एक जानकारी है। अगर आप वीरों की साधना करते हैं तो सबसे बेहतर। और इनकी साधना भी बहुत सरल है, इनकी साधना बहुत ही ज़्यादा सरल है। जो मैंने आपको पहले भी बता दिया कि इनकी साधना ज़्यादा आपको ये परेशान नहीं करेंगे। ये इनकी जब भी आप साधना करेंगे आपको पहले दिन में ही इनका संपर्क हो जाएगा हंड्रेड परसेंट। फिर भी अगर ऐसी जगह कहीं होती है कि उनका संपर्क जल्दी नहीं होता है तो दो तीन दिन में इनका संपर्क आपसे हो जाता है। लेकिन आपको वहाँ कुछ बैठना पड़ता है, कुछ ज़्यादा देर तक बैठ भी सकते हैं तो अच्छी बात है, ताकि शक्तियाँ हैं वो जल्दी सिद्ध होती हैं। तो इस प्रकार से इनकी साधना कीजिएगा, आपका काम बन जाएगा। बस एक बात हम कहना चाहेंगे कि जो भी साधना करते हैं, चाहे वीरों की है अन्य कोई भी है, करें सतर्कता के साथ में और पूर्ण सुरक्षा के साथ में करें, क्योंकि ये शक्तियाँ होती है किसी की भी नहीं होती है, इस बात को भी समझना है। चाहे वीर हो, कर्ण पिशाचनी हो, यक्षिणी हो या अन्य कोई भी छोटी बड़ी शक्ति कोई भी हो, पूर्ण सतर्कता से करें और पूर्ण सुरक्षा के साथ में करें। बिना सुरक्षा के कोई भी साधना ना करें, क्योंकि इन शक्तियों में खतरा ही रहता है। फर्स्ट बात, लाभ की बात तो बात होती है, पहली बात खतरे की रहती है, और वो शुरुआत में आप करते हैं तो 90% उसमें खतरा रहता है, 10% आप सोच सकते हैं कि लाभ रहता है। जब वो साधना लंबी होती है और जब उनकी सिद्धि होती है, उनके सही ढंग से अगर होती है, फिर उसमें 90% लाभ होता है, 10% खतरा रहता है। लेकिन शुरुआत में 90% खतरा ही रहता है, कोई भी साधना कीजिएगा। इसलिए आप जो भी साधना करें बड़े ही ढंग से और बड़ी सुरक्षा के साथ में करें। इसी के साथ में इस वीडियो को विराम। आपसे गुजारिश है, अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर करें। जय श्री महाकाल।